हम कर जाएंगे, हम कर जाएंगे, हम कर जाएंगे, हम कर जाएंगे। अरे पैंतीस लाख की भीड़ देख के क्या सोचा हम डर जाएंगे, डर जाएंगे या कर जाएंगे। रीजन लगा के गणित की जी के इंग्लिश में हम फरमाएंगे, कर जाएंगे या मर जाएंगे।
Hello students, welcome to Adda twenty four seven. नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त सैयद रिजवान। हाँ जी, एक बार सबके सब क्लास में जुड़ जाइए, क्लास में लाइव लाइव हो जाइए, लाइक कर दीजिए, फिर करते क्लास स्टार्ट। एक बार दब्बा के क्लास को शेयर भी कर दीजिए। आप लोगों के लिए बहुत ही गुड न्यूज़ है कि हरियाणा पुलिस की वैकेंसी आ चुकी है। हाँ जी बच्चों, आप लोगों की ये बहुत ही गुड न्यूज़ है कि हरियाणा पुलिस की वैकेंसी आ चुकी है। हाँ जी, जुड़ जाइए एक बार क्लास में, दब्बा के सबको सब, सबके सब शेयर कर दीजिए इस क्लास को। हैप्पी बसंत पंचमी बेटा, हैप्पी बसंत पंचमी। हाँ जी, चलिए सबके सब एक बार क्लास में जुड़ जाइए जिस <clears throat> और एक बार साथ के साथ शेयर भी कर दीजिए जिसने शेयर नहीं किया है, और लाइक कर दीजिए जिसने लाइक नहीं किया है। हाँ जी बेटा, आज बसंत पंचमी है, बिल्कुल, जय माता सरस्वती, बिल्कुल बेटा, Ram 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 Ram, good morning good morning. चलिए एक बार अपनी अपनी अटेंडेंस दे दीजिए, कौन कौन आ चुका है क्लास में। एक बार सबके सब अपनी अपनी अटेंडेंस दे दीजिए, कौन कौन आ चुका है क्लास में। चलिए, गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग। हाँ जी सर, मैं भी हूँ। हाँ जी बेटा पवार नमस्ते बेटा, पवार शिक्षा पवार नमस्ते। गुरुजी हरियाणा पुलिस के लिए कौन कौन एलिजिबल है बेटा? बता रखा है उसकी क्वालिफिकेशन कोई, मतलब आपको एक तो इक्कीस साल से, एक सेकंड बताइए, मैं बताता हूँ बेटा आपको एलिजिबिलिटी। आपकी एज क्या है बेटा? एक सेकेंड बेटा, वो मैं आपको इसका एक अलग सेशन लेकर आऊंगा। वैसे आप इसमें एक सेशन आया हुआ है इधर, ठीक है ना, तो लास्ट में मैं आपको ये भी बता दूंगा कि कोर्स कैसे परचेज करना है, कोर्स इसका हरियाणा पुलिस का जो कोर्स है वो कैसे परचेज करना है, ठीक है खुशहाल? ओके बेटा, ओके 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 ओके। चलिए एक बार सबके सब क्लास को लाइक कर दीजिए, साथ के साथ शेयर कर दीजिए बेटा।
बेटा सी ई टी का नहीं है, age eighteen to twenty seven. Okay Rihan, okay बेटा ओके। चलिए हाँ जी, सबके सब जुड़ जाइए क्लास में फटाफट से, फिर करते क्लास स्टार्ट। और हम्म चलिए अब हमें क्लास स्टार्ट कर देनी चाहिए। पहला क्वेश्चन एक बार हमें क्या करना चाहिए बेटा, पहले नोट ओपन कर लेना चाहिए, ठीक है ना। पहले हम नोट ओपन कर लेते हैं। चलिए <clears throat> देखिए पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, computer के आविष्कारक कौन है? हाँ जी बेटा, डेवलपर पूछ लिया जाए, इन्वर्टर पूछ लिया जाए, कौन है आविष्कारक, फटाफट से बताइए बेटा computer के। फास्ट फास्ट फास्ट। नमस्ते बेटा, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। सर अठारह फरवरी को आचार संहिता लगेगी जी, फिर थोड़ी ना टाइम। बेटा एग्ज़ाम जो है, मेरी बात सुन लीजिए, एग्ज़ाम जो है आपका वो <coughs> ये देख लीजिए कि आपके इलेक्शन के बाद ही होने वाला है, मतलब कि जो मेरे को जहाँ तक चांसेस है कि जून से पहले एग्ज़ाम नहीं होने वाला है आप लोगों का, मई या जून <laughs> मई या जून से पहले एग्ज़ाम नहीं होने वाला है आप लोगों का, ठीक है। चलिए देखिए बेटा, पूछा गया है computer के आविष्कार कौन है, तो चार्ल्स बेबेज बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा। इसका आंसर राइट क्या हो जाएगा, चार्ल्स बेबेज बिल्कुल राइट हो जाएगा। हाँ जी, computer में डेटा को क्या कहा जाता है? What is called data in computer? Computer में डेटा को का, क्या कहा जाता है? To the symbol, number, the information of give symbol and numerical information. फटाफट से बताइए बेटा। हाँ जी, डेटा क्या होता है computer में, डेटा क्या होता है? बेटा एक बात सुनो तो सही, एक बात हमेशा ध्यान रखना, आप लोग बात कर रहे हो ना आचार संहिता की, आचार संहिता का रूल क्या है, नई वैकेंसी नहीं निकल सकती, आचार संहिता में नई वैकेंसी नहीं निकल सकती है, लेकिन जो वैकेंसी है वो पूरी हो सकती है। आई बात समझ में? तो यहाँ पे आचार संहिता अभी लगने वाली, उससे पहले वैकेंसी तो निकल चुकी है, अब एग्जाम आचार संहिता में हो सकता है बेटा। आई बात समझ में? आचार संहिता में एग्जाम हो सकता है, लेकिन आपकी जब एग्जाम होगा मई जून में, जब तक तो आचार संहिता हट जाएगी बेटा।
ठीक है, हाँ जी, क्या हो सकता है बेटा? यहाँ पे पूछा है computer में डेटा क्या होता है, इंफॉर्मेशन गिवन, जो इंफॉर्मेशन दे रखी है वो computer में डेटा हो सकता है, यानी कि सी आंसर बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए, computer में सूचना को क्या कहा जाता है? मैं is called information, what is called information in computer? Computer में सूचना को क्या कहा जाता है? डेटा, नंबर, कलेक्टेड डेटा या ऑल ऑफ these? फटाफट से बताइए, फटाफट से बताइए computer में सूचना को क्या कहा जाता है। हाँ, very good very good very good, बहुत बढ़िया। हाँ जी, देखो बेटा, डेटा इंफॉर्मेशन क्या होती है? डेटा होता है, नंबर होता है, इंफॉर्मेशन कलेक्शन डेटा होता है, यानी कि ऑल ऑफ these बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा। डी जो है इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? हाँ जी, डी आंसर इसका बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा। ठीक। <coughs> हाँ जी, खुशहाल ने बिल्कुल राइट आंसर दिया, बाकी किसी का भी राइट आंसर नहीं था, किसी ने भी स्टूडेंट ने भी राइट आंसर नहीं दिया है। चलिए देखो, computer को किस प्रकार की बुद्धि होती है? ठीक है ना बेटा, computer में किस टाइप की इंटेलिजेंस होती है? फटाफट से बताइए बेटा, computer में किस टाइप की इंटेलिजेंस होती है, बुद्धि होती है? Very good very good very good. B बिल्कुल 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 आर्टिफिशियल बिल्कुल राइट हो जाएगा। Computer में जो बुद्धि होती है, इंटेलिजेंस होती है, वो क्या होती है? आर्टिफिशियल होती है। ठीक है बेटा, कृत्रिम, हिंदी में बोले तो कृत्रिम। ठीक है, चलिए, हाँ जी, पावर पॉइंट में शो को कौन सी फाइल में से जोड़ा जाता है? फटाफट से बताइए, फटाफट से बताइए, पावर पॉइंट में किस को जोड़ा जा सकता है? डॉट जी एफ को, डॉट पी जी पी को, जो जे पी जी को, डॉट वेव को? फटाफट से बताइए, ऑल ऑफ these. हाँ जी, फास्ट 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 बताइए बेटा।
D D D D, बिल्कुल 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 बेटा, डॉट जी एफ को भी, जो डॉट पी जे पी जी को, डॉट वेव को, यानी कि ऑल ऑफ these बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा बेटा। हाँ जी, डी बिल्कुल बिल्कुल राइट है, वेरी गुड। चलिए ये बताइए, स्लाइड जोड़ने के लिए कौन सा पावर पॉइंट व्यू सबसे बेस्ट है बेटा? हाँ जी, स्लाइड को जोड़ने के लिए कौन सा पावर पॉइंट व्यू सबसे बेस्ट है, फटाफट से बताइए, सबसे बेस्ट वर्क करता है, फटाफट से बताइए। स्लाइड को जोड़ने के लिए कौन सा, हाँ जी, स्लाइड शॉर्टर व्यू बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा। हाँ जी, ए आंसर जो है स्लाइड शॉर्टर व्यू बिल्कुल बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। हाँ जी, स्लाइड शॉर्टर व्यू को किस मेनू में एक्सेस किया जा सकता है बेटा, फटाफट से बताइए। स्लाइड शॉर्टर व्यू कौन से मेनू में होता है बेटा? स्लाइड शॉर्टर व्यू जो है एम एस पावर पॉइंट में, वो कौन से मेनू में होता है? हम्म बताइए, फास्ट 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 आंसर दीजिए। स्लाइड शॉर्टर व्यू कौन से मेनू में होता है? व्यू बिल्कुल बिल्कुल राइट है बेटा, व्यू मेनू के अंदर स्लाइड शॉर्टर व्यू होता है। कौन से मेनू में? व्यू मेनू में स्लाइड शॉर्टर व्यू होता है, ठीक है। चलिए वेरी गुड बेटा। चलिए बेटा, पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन को प्रिंट करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज़ किया जाता है? पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन को प्रिंट करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का यूज़ किया जाता है? पावर पॉइंट में प्रिंट करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का यूज़ होता है? कौन सी शॉर्टकट की का यूज़ होता है प्रिंट करने के लिए? शालू ने दिया है, मंजू सैनी ने दिया है, उसके बाद शुभांगी ने दिया है, और किसी का आंसर नहीं आया है अभी तक। हाँ जी, चीकू ने दिया है, चीकू के बाद में एस के नंदा ने, मंजू सैनी, चलिए, यानी कि इसका कंट्रोल प्लस पी जो है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा। पावर पॉइंट में हो चाहे एम एस वर्ड हो चाहे एम एस एक्सेस हो, प्रिंट करने के लिए कंट्रोल प्लस पी ही यूज़ आएगा, है ना। एम एस वर्ड, पावर पॉइंट हो, एक्सेस हो, कोई भी हो, प्रिंट करने के लिए कंट्रोल प्लस पी ही यूज़ आएगा बेटा। आई बात समझ में? तो ए बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा। मंजू ने और चीकू ने, नहीं सॉरी मंजू ने और एस के नंदा ने बिल्कुल राइट आंसर दिया। हाँ जी, ओहो, हिंदी में इसका थोड़ा सा यहाँ पे लिखा है कि इसको छोड़ के सभी को यहाँ पे बोला गया है you can create a new presentation by a completing all of these. फटाफट से बताइए, एक नई स्लाइड को क्रिएट करने के लिए का क्रिएट करने के लिए किसका यूज़ किया जाता है? फटाफट से बताइए। एक को छोड़ के किसको, किससे हम नई स्लाइड यूज़ कर सकते हैं? एक को छोड़ के हम नई स्लाइड को कैसे कर सकते हैं? फटाफट से बताइए कौन सा ऑप्शन है जिससे हम नई स्लाइड नहीं यूज़ कर सकते हैं? फटाफट से बताइए, फास्ट फास्ट फास्ट। हम्म देखो बेटा, click in on the new button on the standard tool bar, click click file, file पे क्लिक करके न्यू बटन पे न्यू पे कर सकते हैं, प्रेजेंटेशन कंट्रोल प्लस न्यू पे कर सकते हैं, open the file, new file नहीं है, ओपन the file, file को ओपन करना, इससे हम लोग न्यू पर नहीं कर सकते हैं, तो क्या आ जाएगा, डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। हाँ जी, स्लाइड शो व्यू में निम्नलिखित में कौन सी स्लाइड आगे नहीं बढ़ाया जा सकता, मतलब किससे हम लोग स्लाइड को आगे नहीं बढ़ा सकते हैं, किस की का की का यूज़ करके हम स्लाइड को आगे नहीं बढ़ा सकते हैं, फटाफट से बताइए। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पूछा है कि कौन सी की का यूज़ करके हम स्लाइड को आगे नहीं बढ़ा सकते हैं।
देखो बेटा, माउस का यूज करके हम स्लाइड को आगे बढ़ा सकते हैं, एंटर की का यूज करके हम आगे बढ़ा सकते हैं, टैब का करके करा सकते हैं, लेकिन डी यानी कि इससे नहीं होगा, यानी डी आंसर बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा, इससे आगे नहीं बढ़ेगी स्लाइड। स्लाइड शो देखने के लिए किस की का यूज किया जाता है? स्लाइड शो देखने के लिए किस की का यूज किया जाता है? हाँ जी, स्लाइड शो देखने के लिए किस की का यूज किया जाता है? फटाफट से बताइए बेटा, फटाफट से बताइए, स्लाइड शो देखने के लिए किस की का यूज किया जाता है? <clears throat> F five, बिल्कुल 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 राइट आंसर दिया बेटा, एफ फाइव इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। हाँ जी, एफ फाइव जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है मेमोरी द्वारा, सी पी यू द्वारा, इनपुट एंड आउटपुट द्वारा या फिर पेरिफेरल्स द्वारा। पेरिफेरल्स द्वारा, फटाफट से बताइए बेटा। By memory, by C P U, by input output, by peripherals. By C P U, बिल्कुल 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 राइट आंसर दिया है। बाय सी पी यू जो है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा कि सी पी यू के द्वारा हम लोग क्या कर सकते हैं, इनपुट को आउटपुट में चेंज कर सकते हैं। हाँ जी, सी पी यू के द्वारा इनपुट को आउटपुट में चेंज कर सकते हैं। <clears throat> हाँ जी, एक इनपुट डिवाइस है जिसका यूज़ computer में किसी व्यक्ति की आवाज़ को सेव करने के लिए यूज़ किया जाता है। हाँ जी, स्पीकर, स्कैनर, माइक्रोफोन या जॉयस्टिक। आवाज़ को सेव करने के लिए, वॉइस को सेव करने के लिए सेव सेव करने के लिए यूज़ किया जाता है। कौन सा इनपुट डिवाइस है जो वॉइस को सेव करने के लिए यूज़ किया जाता है? फटाफट से बताइए, कौन सा इनपुट डिवाइस है जो वॉइस को सेव करने के लिए यूज़ किया जाता है?
सी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। माइक्रोफोन जो है वो वॉइस को सेव करने के लिए यूज़ किया जाता है। हाँ जी, क्या आ जाएगा? माइक्रोफोन जो है वो वॉइस को सेव करने के लिए यूज़ किया जाता है। हम्म यहाँ बोला गया है एक पॉइंटिंग डिवाइस है, इनमें से कौन सा एक पॉइंटिंग डिवाइस है? Track ball, joystick, digitising table, scanner. फटाफट से बताइए कौन सा एक पॉइंटिंग डिवाइस है। एक पॉइंटिंग डिवाइस है, इनमें से कौन सा एक पॉइंटिंग डिवाइस है? फटाफट से बताइए बेटा। पॉइंटिंग डिवाइस की बात कर रहे हैं, पॉइंटिंग डिवाइस। शालू बोल रही है डी होगा, स्कैनर, रोहित वर्मा स्कैनर, और उसके बाद में मंजू भी स्कैनर कह रही है डी डी डी। एक स्टूडेंट ने भी सही आंसर नहीं दिया, एक भी स्टूडेंट का आंसर सही नहीं है, सब के सब गलत बेटा, सभी स्टूडेंट के गलत आंसर हैं। हाँ जी, डिवाइस की बात की जा रही है बेटा, डिवाइस की। इसके पॉइंटिंग डिवाइस, पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है स्कैनर। स्कैनर कोई पॉइंट नहीं करता है, पूरा स्कैन करता है, पूरा एक पेज होता है या कोई भी चीज़ होती है उसको स्कैन करता है, पूरा पॉइंट नहीं करता है, ठीक है ना बेटा। स्कैनर, ये टैबलेट तो बिल्कुल भी नहीं होगा, इस पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है टैबलेट। जॉयस्टिक तो गेम खेलने के लिए, ट्रैक बॉल जो है वो एक पॉइंटिंग डिवाइस है। हाँ जी बेटा, ट्रैक बॉल जो है एक पॉइंटिंग डिवाइस है, सभी स्टूडेंट का गलत आंसर है। ट्रैक बॉल बिल्कुल बिल्कुल पॉइंटिंग डिवाइस है, ट्रैक बॉल एक पॉइंटिंग डिवाइस है। हम्म बिल्कुल बेटा बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट, एक आउटपुट डिवाइस है जो विभिन्न रंगों की निरंतर सेवाएं उत्पन्न करता है। हाँ जी फटाफट बताइए, एक आउटपुट डिवाइस है जो विभिन्न रंगों की निरंतर सेवाएं उपलब्ध उत्पन्न करता है, फटाफट से बताइए। The is an output device that produce continuous lines of different colours, फटाफट से बताइए। ओ एक सेकेंड एक सेकेंड रुकिए रुकिए, ओके नहीं है, okay okay okay, pointing device नहीं है पूछा है तो स्कैनर बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है ना बेटा। लेकिन ओवरऑल अगर पॉइंटिंग डिवाइस पूछे तो ट्रैक बॉल बिल्कुल राइट हो जाएगा, नहीं है पूछा है तो स्कैनर बिल्कुल बिल्कुल, सॉरी बेटा मैंने नहीं है नहीं देखा था मैंने, हाँ जी स्कैनर बिल्कुल राइट हो जाएगा। और देखो बेटा, वैसे देखा जाए तो स्कैनर तो पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है, ठीक है ना। टैबलेट भी कोई पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है, टैबलेट में पेन उसका पॉइंटिंग डिवाइस होता है, ठीक है ना। जॉयस्टिक में भी पॉइंटिंग डिवाइस वो नहीं कह सकते इसको। हाँ, ट्रैक बॉल जो है वो पॉइंटिंग डिवाइस होता है, ठीक है ना। लेकिन इनको भी इसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं, जो स्कैनर बिल्कुल अलग हो जाएगा। सॉरी बेटा, मैंने देखा नहीं था। चलिए बताइए इसका आंसर क्या है। प्लॉटर बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा बेटा, प्लॉटर बिल्कुल बिल्कुल राइट आंसर है। हाँ जी बेटा, एक आउटपुट डिवाइस है जो डिफरेंट कलर होते हैं इसके अंदर, जो आउटपुट देता है, डिफरेंट कलर में आउटपुट देता है, प्लॉटर बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा। हाँ जी, क्लियर है। अच्छा, पहले तो आप लोग मुझे ये बताइए कौन कौन हरियाणा पुलिस की यहाँ पे प्रिपरेशन कर रहा है, कौन कौन है ऐसा जो हरियाणा पुलिस की प्रिपरेशन कर रहा है यहाँ पे? आप लोगों में से कौन ऐसे स्टूडेंट है जो हरियाणा पुलिस की प्रिपरेशन कर रहे हैं? मुझे छोड़ के सब। चंडीगढ़ I T, okay बेटा, ओके ओके। चंडीगढ़, आशा भी चंडीगढ़ कह रही हैं। जय Shri Krishna, no sir, nothing sir ji, okay. चलिए, I know शालू तो यू पी एस सी की प्रिपरेशन कर रही हैं। हरियाणा पर एस के नंदा हरियाणा पुलिस की, ओके बेटा, ओके ओके ओके, बहुत बढ़िया बेटा। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, फटाफट से बताइए इनमें से कौन सी एक हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस है। हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस है पूछा है, फटाफट से बताइए। Hard copy output device, monitor, laser printer, visual display terminal, projector. Hard copy hard copy output device, very good. Hard copy output device फटाफट से बताइए। B, laser printer, very good very good very good. Laser printer जो है हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस है, बहुत बढ़िया बेटा। लेज़र प्रिंटर बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा। हाँ जी, लेज़र प्रिंटर जो है हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस है, बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए, एक इम्पैक्ट प्रिंटर है, इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट मैंने आपको बता रखा है, इसमें पूछा है कि कौन सा एक इम्पैक्ट प्रिंटर है।
फटाफट से बताइए कौन सा एक इम्पैक्ट प्रिंटर है? बिल्कुल बेटा, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी। एस के नंदा ने बिल्कुल गलत बोला, रोहित वर्मा ने बिल्कुल गलत बोला, शालू का सही है, मंजू का सही है, और इसके बाद में हाँ जी कृष्णा का भी सही है, और हाँ जी बेटा मैंने बिल्कुल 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 रोहित वर्मा, मैंने आपको एक ही पहले बताया, इम्पैक्ट जो होंगे वो दो अक्षर के होंगे, दो अक्षर के जो भी प्रिंटर होंगे वो इम्पैक्ट होंगे। बेटा एग्जाम में इसी टाइप से क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे कि इम्पैक्ट प्रिंटर कौन सा है या इम्पैक्ट प्रिंटर कौन सा नहीं है या नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कौन सा है। जो दो अक्षर का नाम होगा वो इम्पैक्ट, बाकी सब नॉन इम्पैक्ट होंगे बेटा। देख लो, ये थर्मल दो अक्षर का नहीं है, ये नॉन इम्पैक्ट है। इंकजेट दो अक्षर का नहीं है, नॉन इम्पैक्ट है। लेजर दो अक्षर का नहीं है, नॉन इम्पैक्ट है। यानी कि बी यानी कि डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा। एम एस वर्ड में एफ ट्वेल्व की का यूज़ कौन से डायलॉग बॉक्स को खोलने के लिए किया जाता है? एम एस वर्ड में एफ ट्वेल्व की का यूज़ कौन से डायलॉग बॉक्स को खोलने के लिए किया जाता है? एम एस ट्वेल्व में कौन सी डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए किया जाता है? फटाफट से बताइए। C M S twelve F twelve sorry M S twelve नहीं, एफ ट्वेल्व में बेटा सेव एज, बिल्कुल बिल्कुल सेव एज के लिए बिल्कुल राइट हो जाएगा। हाँ जी, जो बाकी करें ना सी वगैरह नहीं बेटा, बी सी डी नहीं होगा, ओनली ए आंसर है। एम एम एस वर्ड में एफ ट्वेल्व जो है सेव एज के लिए यूज होता है। किसके लिए यूज होता है? सेव एज के लिए यूज होता है। चलिए, निम्न में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस है? आउटपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस पूछा गया है। ओके बेटा ओके, कोई ना, पूछा है आउटपुट डिवाइस है पूछा है। ओ सी आर, प्रोजेक्टर, माउस या वेबकैम। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ओनली वन स्टूडेंट का ही राइट आंसर दिख रहा है मुझे अभी। दो, मंजू माउस बेटा इनपुट है बेटा, शालू, माउस बेटा इनपुट है, आउटपुट नहीं है। हाँ जी, सलोनी कुमारी बिल्कुल बिल्कुल राइट दिख रहा है। मंजू ने बाद में सही दिया है और रोहित वर्मा ने सही दिया है। हाँ जी, कि प्रोजेक्टर जो है वो आउटपुट डिवाइस है। हाँ जी, यहाँ पे प्रोजेक्टर लगाया जाता है सामने दीवार पे, आपको आउटपुट दिखता है बस बड़ी स्क्रीन पे। एज ए क्या है वो मॉनिटर ही है, लेकिन वो क्या है कि मॉनिटर का यूज़ क्या है, जैसे मान लो वहाँ पचास स्टूडेंट या सौ स्टूडेंट हैं बैठे हैं क्लास के अंदर, या हज़ारों स्टूडेंट भी बैठे हैं, तो हम लोग मॉनिटर एक छोटे से मॉनिटर में तो दिखा नहीं सकते आउटपुट, ठीक है ना, इतने स्टूडेंट्स को, इतने लोगों को एक साथ नहीं दिखा सकते, तो उसके लिए क्या यूज़ किया जाता है, प्रोजेक्टर। प्रोजेक्टर किस पे काम करता है, दीवार पे काम करता है। एक प्रोजेक्टर लगा होता है सामने, पूरी दीवार दी हुई होती दिख, दिखती है, तो प्रोजेक्टर दीवार पे काम करता है और ये आउटपुट होता है बेटा। ओके बेटा, ओके ओके। हाँ जी, यहाँ पे बोला है एक डेस्कटॉप में एक निम्न में से मेमोरी का आकार सबसे बड़ा होगा, कौन सी मेमोरी का साइज जो है सबसे बड़ा होता है, फटाफट से बताइए। डेस्कटॉप computer में सब मेमोरी का साइज सबसे बड़ा होता है, कौन सी मेमोरी का साइज सबसे बड़ा होता है, फटाफट से बताइए, कौन सी मेमोरी का साइज जो है वो सबसे बड़ा होता है। डी पी बी, देखिए बेटा, हाँ जी देखिए, हाँ जी, हार्ड डिस्क का साइज जो है वो सबसे बड़ा होता है। हार्ड डिस्क जो है मेमोरी सबसे बड़ी मेमोरी होती है हार्ड डिस्क, क्योंकि जीबी के अंदर होती है हार्ड डिस्क, ठीक है ना बेटा। टीबी में, सॉरी जीबी क्या, टीबी में होती है हार्ड डिस्क, जीबी में तो अब आना बंद होगी, अब तो टीबी में आती है हार्ड डिस्क, ठीक है ना। लेकिन जो रैम है, रजिस्टर है, ये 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 मेमोरी इंटरनल मेमोरी होती है, ये मेमोरी इंटरनल नहीं होती है, सेकेंडरी मेमोरी होती है। प्राइमरी मेमोरी है ये तीनों, ये सेकेंडरी मेमोरी है। और सेकेंडरी मेमोरी जो है वो सबसे ज़्यादा बड़ी होती है, सबसे ज़्यादा बड़ी, लेकिन थोड़ी सी स्लो भी होती है बेटा। अगर कंपैरिजन की बात की जाए speed slow and high high की, तो वो सेकेंडरी मेमोरी की स्पीड थोड़ी कम होती है और प्राइमरी मेमोरी की स्पीड अच्छी होती है। अच्छा ये बताइए, इन सब में सबसे तेज़ स्पीड कौन सी किसकी है बेटा? सबसे तेज़ स्पीड की बात की जाए तो कौन सी मेमोरी है जो सबसे तेज़ स्पीड की है? हाँ जी, सबसे तेज़ स्पीड की बात की जाए तो कौन सी मेमोरी है सबसे तेज़ स्पीड की मेमोरी, फटाफट से बताइए बेटा। हाँ, सबसे तेज़ स्पीड की मेमोरी कौन सी है, कैश, हार्ड डिस्क, रैम या रजिस्टर?
बेटा आज बारह बजे जो है रीजनिंग की क्लास में आपको, हाँ जी बारह बजे आज आपके पेपर सोल्व करवाया जाएगा एच पी एस सी का सी सेट का पेपर, ठीक है ना। बारह बजे सबके सब जुड़ जाइएगा बेटा, बारह बजे H P S C C set का पेपर सोल्व कराया जाएगा। आधा पेपर उस टाइम सोल्व हो चुका था, आधा आज करवाया जाएगा आप लोगों को। हाँ जी बेटा, रजिस्टर बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगी, सबसे तेज स्पीड की मेमोरी होती है रजिस्टर। चलिए, सी पी यू का वह भाग जो तार्किक संचालन का, का करता है क्या कहलाता है? मतलब जो लॉजिकल ऑपरेशन करता है, मैथमेटिकल और लॉजिकल ऑपरेशन करता है, वो कौन क्या कहलाता है? ये तो क्वेश्चन मैंने बहुत बार करवा चुका हूँ। हाँ जी बहुत बार करवा चुका हूँ, फटाफट से बताइए। हाँ जी बेटा, ए एल यू बिल्कुल बिल्कुल राइट है। हाँ जी ए एल यू जो है बिल्कुल बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। A L U arithmetical logical unit जो है वो पार्ट जो है लॉजिकल काम करता है, वर्क करता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, क्रोम इंटरनेट ब्राउजर का यूज करते हुए टाइम, ठीक है, त्वरित पहुंच के लिए वेब पतों को सहेजने की एक विधि है। When using a Chrome internet browser there is a method of saving web page address for quick access. फटाफट से बताइए, मतलब होता क्या है कि बहुत ऐसी ऐसी वेब पेज हम स्टोर करके रखते हैं कि भाई मेरे को मान लो कि अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की साइट की बार बार यूज़ होता है, तो मैं वहाँ पे स्टोर करके रखता हूँ कि फटाफट जैसे कि मेरे को अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन लिखना ही नहीं पड़ेगा, वहाँ पे पॉइंट करके रखता हूँ कि भाई ये फटाफट से क्लिक करूँगा मेरा अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन खुल जाएगा। तो बताइए कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा। वेरी गुड, एस के नंदा बिल्कुल राइट दिया है, रोहित ने बिल्कुल राइट, शालू ने बिल्कुल राइट, आशा का बिल्कुल राइट है, मंजू सैनी का बिल्कुल राइट है। बुक मार्क जो है, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा। हाँ जी बुक मार्क बिल्कुल बिल्कुल राइट, परफेक्ट आंसर हो जाएगा। Very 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 good. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा जी यू आई आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? हाँ जी बेटा, जियो नहीं है, graphical user interface operating system नहीं है। फटाफट से बताइए, जियो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नहीं है, ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है।
एंड्रॉयड बेटा मंजू से नहीं, वो जी यू आई है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है। आप लोग मोबाइल के अंदर इतने अच्छे अच्छे ग्राफिक्स नहीं देख सकते क्या, वीडियो सब कुछ देख सकते हो, तो वो जी यू आई से रिलेटेड है, ऑब्वियसली बात है। हम्म हम्म ए बिल्कुल बिल्कुल राइट हो जाएगा। लाइनक्स जो है वो जी यू आई नहीं है, वो सी यू आई है, करेक्टर यूज़र इंटरफेस है, जी यू आई नहीं है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस नहीं है। चलिए अब ये आज क्वेश्चन लास्ट था बेटा, ठीक है। अब हम आपको एक चीज़ बता रहे हैं कि अब आप लोग कर रहे होगे सबके सब हरियाणा पुलिस की तैयारी। बेटा आपको हरियाणा पुलिस की तैयारी को बहुत ही शानदार लेवल पे लेके जाना है, तो आपको क्या करना है, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन पर आना है। अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की फर्स्ट साइट पर आना है, स्टेट एग्जाम पे। स्टेट एग्जाम में आपको कहाँ आना है, <clears throat> Haryana पे आना है। <clears throat> Haryana पे भी आपको कहाँ आना है बेटा, हरियाणा पे देखो बेटा, ये हरियाणा पुलिस पे आना है आपको। जैसे यहाँ पे आओगे, अगर केवल देखो बेटा, देखो अगर केवल आपको हरियाणा पुलिस का बैच परचेस करना है तो संकल्प सात सौ निन्यानवे का है, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि हरियाणा महापेक परचेस कर लीजिए, इसमें सी टी ग्रुप डी सबका और हरियाणा पुलिस सबका इंक्लूड है। ये यहाँ जैसे ही बाई now पे क्लिक करते हो, आपको एक कूपन कोड लगाना है, वो कूपन कोड दे देता हूँ मैं, वो है वाई सेवन फोर नाइन। ये कूपन कोड लगाने के बाद में ये जो बैच है बहुत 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 कम प्राइस में मिलने वाला है आप लोगों को, है ना। ठीक है बेटा, चलिए आई बात समझ में। अब बारह बजे आप लोग मिलिएगा, बारह बजे आज H P S C का सी सेट का पेपर सॉल्व करवाया जाएगा। ओके बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, thank you.